दोस्तों, कल की वीडियो में एक छोटा सा ब्लंडर हो गया था, जिसकी वजह से वो वीडियो रिमूव करनी पड़ गई, क्योंकि एप्पल और टाटा और वीवो इंडिया की जो न्यूज़ थी वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग थी और उसको थोड़ा सा गलत तरीके से बता दिया था मैंने, जिसकी वजह से अब मुझे वो रीशूट करनी पड़ रही है। तो भैया हुआ ये है कि एप्पल ने टाटा को रोक दिया वीवो इंडिया के 51% स्टेक खरीदने से, क्योंकि अगर वो खरीद लेता तो वो एक तरीके से वीवो इंडिया का मालिक हो जाता और इंडिया के अंदर ऑपरेट कर रहा होता। जबकि टाटा बनाता है एप्पल के आईफोन, मतलब उनकी मैन्युफैक्चरिंग करता है बेंगलुरु के अंदर, तमिलनाडु के अंदर। तो यहाँ पर थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है, जिसकी वजह से एप्पल ने कहा ना ना तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम वहीं रहो जहाँ पे हो, क्योंकि वो हमारा कंपटीटर है और उसके आप 50% स्टेक बाय करके ओनर बनना चाह रहे हो, तो ये तो भाई हमारे लिए सही नहीं होगा। तो I think तुमको इस डील से दूर ही रहना चाहिए, जिसकी वजह से उन्होंने टाटा को टाटा करवाया इस डील से कि नहीं नहीं ये डील नहीं, कोई और ले लो, इस तरीके की डील नहीं, क्योंकि भाई आप हमारे पार्टनर हो और हमारे ही कॉम्पिटिटर का आप ओनर बनना चाह रहे हो, तो ये तो भाई हमारे इंटरेस्ट के खिलाफ हो जाएगा। तो अभी तो नहीं, क्योंकि आप हमें अभी हमारे साथ में पार्टनर हो। दोस्तों अगर आपकी कार के ऊपर भी फास्टैग लगा हुआ है तो अब आपको थोड़ा सा अलर्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि 1 अगस्त से फास्टैग्स के रूल्स चेंज हो चुके हैं, जिनको एनपीसीआई ने कह दिया है कि जिनके भी 3 से 5 साल पुराने फास्टैग हैं उनको 31 अक्टूबर 2024 तक इन नए रूल्स को फॉलो कर लेना चाहिए। और ये 1 अगस्त से शुरुआत हो चुकी थी, तो एक दिन लेट हैं हम तो। सो यहाँ पर बेसिकली करना क्या होगा, सबसे पहले तो आपको अपने फास्टैग की KYC पूरी कंप्लीट करवा लेनी चाहिए, जो भी डिटेल्स वगैरह है वो अपडेट करवा लेनी है। फास्टैग यूज़र को लिंक करना होगा अपना vehicle number, chassis number, mobile number, जो ओनर होगा उसी का मोबाइल नंबर लगेगा। और इसी के साथ साथ अपने व्हीकल की आगे की फ़ोटो, साइड की फ़ोटो और पीछे की फ़ोटो, ये सारी डाल देनी होगी फास्टैग के डिटेल के अंदर। और इसी के साथ साथ वाहन डाटाबेस के ऊपर भी आपकी डिटेल्स को अपडेट किया जाएगा, ताकि टोल प्लाजा के ऊपर आपको कोई भी दिक्कत ना आए। हालांकि दिक्कत अभी भी नहीं आ रही थी, लेकिन ये थोड़ी और जानकारी ऐड करने को कहा गया है फास्टैग के अंदर एनपीसीआई द्वारा। दोस्तों बिल गेट्स को देखकर कभी भी ऐसा नहीं लगता था कि ये इस तरीके की हरकत करेंगे। दरअसल इन्होंने एक इंटर्न को छेड़ दिया है, फ्लर्ट कर दिया उसके साथ में। दरअसल Microsoft ने इसी वजह से अब इनको बैन कर दिया इंटर्न्स के साथ में अकेले मिलने से। अब इस बात का खुलासा किया एक जर्नलिस्ट जिनका नाम अनुप्रीत दास है, उन्होंने कहा कि मुझे एक फीमेल एम्प्लॉय जो Microsoft में काम करती है उसने बताया था कि बिल गेट्स ने जब मैं नई नई थी मुझे ऑफ़र दिया था कि चलो रात में डिनर विनर पे चलते हैं, तो इस तरीके से मेरे साथ फ्लर्ट करने की कोशिश की थी। और उस वक्त में ये मिलिंडा गेट के साथ में शादीशुदा भी थे। खैर उसके बाद में तो डिवोर्स विवोर्स हो गया था, जिसकी वजह से अब बाकी के जो स्टेक्स होल्डर हैं Microsoft के, उन्होंने तय किया है कि भैया ये कंपनी की इमेज गिरा देंगे, इसकी वजह से बिल गेट्स को कभी भी अकेला नहीं छोड़ा जाएगा इंटर्न्स के साथ में। दोस्तों गूगल का बहुत ही जल्द एक इवेंट होने वाला है जो कि 13 अगस्त को हो सकता है, जिसके अंदर वो अपनी पिक्सल 9 सीरीज़ को अनवील करने जा रहा है, जिसके अंदर आपको एक फोल्डेबल फ़ोन भी शायद देखने को मिल सकता है, जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये भी अपना फोल्डेबल फ़ोन लेके आने जा रहे हैं, जिसका किसी को अता पता भी नहीं है। मतलब डिज़ाइन कैसा होगा वो नहीं पता, हालांकि काम तो चल रहा है वो तो पता था पहले से ही। और ऊपर से ये अपने ए आई जेमिनी के ऊपर भी बात करने वाले हैं, शायद उसको भी अनवील कर दें कि भैया अब ये पूरी तरीके से तैयार हो चुका है और ये ये इसके अंदर फीचर है। दोस्तों सितंबर आने वाला है और हर साल की तरह शायद सितंबर के अंदर हमको एप्पल का इवेंट देखने को मिल सकता है, जिसके अंदर वो iphone 16 सीरीज़ को लॉन्च कर देंगे। फिलहाल के लिए कुछ लीक सामने निकल कर आ रहे हैं कि भैया डिज़ाइन का तो हमें पता था कि कुछ डिज़ाइन इस तरीके के हो सकते हैं, और अब डमी भी सामने निकल कर आई है जो कि कुछ इस तरीके की है, जो कि iphone 16 की ही है। इसके अंदर बाकी के मॉडल अभी देखने को नहीं मिले हैं, लेकिन चेंजेस साफ साफ हमको देखने को मिल रहा है कि अब कैमरे के साथ में थोड़ा और फेरबदल किया गया है, उसको रीडिज़ाइन किया गया है, उधर से इधर कर दिया गया है। सो ये एक इनोवेटिव चीज़ करी है एप्पल ने फिर से अपने कैमरों के डिज़ाइन को चेंज करके। ऊपर से यहाँ पर कलर तो वही है भैया, ब्लैक है, वाइट है, ब्लू है, ग्रीन है और पिंक कहेंगे इसको, या फिर पता नहीं कौन सा कलर कहेंगे, लेकिन हाँ इस तरीके के कलर इन्होंने रखे हैं iphone 16 के अंदर। और बाकी के तो खैर जैसे जैसे डेट क्लोज आएगी आईफोन के लॉन्च की तब तक हमें पता ही लग जाएगा। दोस्तों सैमसंग ने बना दी एक ऐसी बैटरी जो कि सिर्फ 9 मिनट के अंदर चार्ज हो सकती है और 965 किलोमीटर तक उसकी रेंज होगी। ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए बनाई गई बैटरी है जिसका लाइफ स्पैन होगा पूरे 20 साल तक का। और जो आग लगने के इशू आते रहते थे उसके ऊपर भी इन्होंने कार्रवाई करते हुए कहा है कि इसके अंदर सेफ्टी फीचर और भी ज़्यादा एनहेंस कर दिए गए हैं और, और गाड़ियों की बैटरी के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा एनहेंस और एडवांस बैटरी रहने वाली है। और इसका डिज़ाइन ऐसा नहीं है कि फिक्स पैटर्न का डिज़ाइन रहेगा, नहीं, जिस तरीके का भी व्हीकल होगा उस तरीके से हम बैटरी को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो कई सारे मैन्युफैक्चरर्स को ये इस तरीके से टारगेट कर पाएंगे जो प्रीमियम कार्स बनाते हैं, क्योंकि ये बैटरी इन्होंने शुरुआत में प्रीमियम कार्स के लिए ही बनाई है। अब जब दूसरी कंपनी अभी इस तरीके की बैटरी बना पाएंगी तो ही शायद रेट डाउन होंगे, तो प्रीमियम कार से फिर ये मिड रेंज कार के अंदर भी आ जाएगी। दोस्तों केरला के wayanad रीजन के अंदर जिस तरीके का नेचुरल डिजास्टर आया जो कि अभी तक कभी नहीं देखा गया था, मतलब देखा गया होगा तो कई सालों पहले देखा गया होगा, लेकिन बीते कुछ सालों में ऐसा कुछ भी नहीं देखा गया था केरला के अंदर। लेकिन इस लैंडस्लाइड ने कई सैकड़ों लोगों की जान ले ली। अब जिसकी वजह से अब Reliance Jio, Airtel, Vodafone Idea, BSNL ये सभी अपने तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि अपना भी कुछ सपोर्ट दे पाए। jio ने अपना एक टावर सेटअप कर दिया है कि भैया जो नेटवर्क है उसको और भी ज़्यादा स्ट्रेंथन कर दिया जाए। bsnl ने अपना 4G service चालू करी, वहाँ पे डीजल इंजन वगैरह चला के कि भैया लाइट तो आ नहीं रही लेकिन किसी तरीके से 4G की सर्विस देनी पड़ेगी जो भी अफेक्टेड एरिया है वहाँ पर तो ज़रूर। और airtel ने कहा है कि भैया पर डे हम एक जी बी डेटा देंगे, और वी आई ने भी इसी तरीके की बात करी और भी कुछ सर्विसेज फ्री देने की बात हुई है। और पोस्ट पेड यूज़र्स को ये कह दिया कि आप अपना बिल तीस दिन बाद चुकाओ, कोई दिक्कत नहीं है। और इसी के साथ साथ वी आई ने कहा कि भैया आप दस दिन बाद चुका देना पोस्ट पेड बिल, कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो भी फ्री सर्विसेज दी जा रही है वो सिर्फ तीन दिन के लिए ही दी जाएगी। अभी जो नेचुरल डिज़ास्टर हम देख रहे हैं ये हर जगह ही चल रहा है। आप देखो केदारनाथ बद्रीनाथ की यात्रा, वहाँ पे भी मतलब चार धाम की यात्रा ही रोक दी गई है, जिस तरीके से वहाँ भी बादल फट गया और वहाँ भी काफ़ी ज़्यादा लैंडस्लाइड हुई है। वो रोड गायब है जिस रोड पे शायद मैं पिछले साल बाइक चला के आया था, तो मतलब इस तरीके की भी चीज़ें हुई हैं। और हिमाचल का भी वही सेम सीन है कि वहाँ भी फिर से फ्लड आ चुका है, पिछले साल भी आया था, इस साल भी आ गया, और इस बार तो वहाँ पर मलाना डैम भी फट गया, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मतलब आपने वीडियोज़ देखी होंगी जिसके अंदर दिखाया कि रोड के रोड गायब हो गए, घर के घर गायब हो गए, काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। और यही कुछ रीज़न नहीं है, इंडिया के कई और रीजन ऐसे हैं जहाँ पर सिर्फ लैंडस्लाइड की वजह से ही नहीं बल्कि बाढ़ की वजह से भी इस तरीके की सिचुएशन हुई है। जैसे कि नॉर्थ ईस्ट, मतलब वो जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो हर बार ही, हर साल ही फ्लड लेके आती है नॉर्थ ईस्ट के कई सारे रीजन के अंदर, जिसकी वजह से वहाँ भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है, जिसकी तो बात ही नहीं की जाती, मतलब न्यूज़ तक पे पता नहीं चलता है कि इस तरीके की भी सिचुएशन हो रखी है वहाँ पे। दोस्तों मुकेश अंबानी का ये 27 स्टोरी बिल्डिंग का घर जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है दुनिया भर के अंदर, इसके अंदर तीन हेलीपैड है, 148 गाड़ियों की पार्किंग है, स्विमिंग पूल है, स्पा है, हेल्थ केयर सेंटर भी है, मतलब कि इन्हें हॉस्पिटल जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। हॉस्पिटल भी छोटा सा इन्होंने अपने घर के अंदर ही रखा हुआ है, एक छोटा सा टेम्पल भी है, टेरिस गार्डन भी है, और कई सारी एलिवेटर भी है, यानी कि लिफ्ट वगैरह भी है, थिएटर भी है, और 600 से ज़्यादा एम्प्लॉय इस घर के अंदर काम करते हैं। तो आपको पता है ये कितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं, ये इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं इस घर को चलाने के लिए जितने की सात हज़ार मिडिल क्लास घर को ज़रूरत पड़ती है। और इनका मंथली इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है सत्तर से अस्सी लाख रुपए। मतलब हमारा जब दो एक हज़ार रुपये ज़्यादा बढ़ के आ जाता है ना, चिंता हो जाती है कि भैया किसने क्या चला दिया था, लेकिन यहाँ पर देखते ही नहीं, बस सत्तर अस्सी लाख रुपए में अगर बीस लाख रुपए ज़्यादा आ गया, तीस लाख रुपए ज़्यादा आ गया, चलो कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं, एक रुपया बढ़ाओ jio के प्लान में।